Thank you for watching video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपके पास और भी अच्छी अच्छी वीडियो आ सके। अगर आपको डिवॉर्मिंग के बारे में और कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। Thank you for watching video. Guys, आज हम अपने डॉग के ऊपर एक वीडियो बनाने जा रहे हैं, जिसमें हम बताएँगे कि आपको अपने डॉग की डिवॉर्मिंग कैसे करनी चाहिए। डिवॉर्मिंग करने के लिए आपको दो बातों का पूरे अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि एक तो अपने डॉग को खाली पेट डिवॉर्मिंग करें, मतलब सुबह के टाइम डिवॉर्मिंग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पगी सिट डाउन। और दूसरा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि डिवॉर्मिंग करने के बाद जब आप डिवॉर्मिंग की दवाई देते हो अपने डॉग को, तो उसके बाद आपको कम से कम चार घंटे तक उसको कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं देना है। पानी दे सकते हैं लेकिन दूध वगैरह कुछ नहीं देना। पगी सिट डाउन। और आप अपने डॉग को दवाई देने के लिए सबसे पहले उसे कुछ अच्छी चीज़ दिखाइए जो उसको पसंद हो, जिससे कि वो आपकी बात सुने। हम अपने डॉग को किस तरह से उसे डिवॉर्मिंग की दवाई देते हैं। कुछ डॉग डिवॉर्मिंग की दवाई लेने में बहुत आनाकानी करते हैं। पहले हम उसको कुछ मनपसंद चीज़ देंगे जिससे कि वो खुश होके दवाई भी चुपचाप खा ले। ये देखिए, मैं इसको कैल्शियम बोन देने जा रही हूँ, जिससे कि ये अपनी दवाई खाने में दिक्कत ना करे। ये इसकी कैल्शियम बोन है, ये मार्केट में बड़े अच्छे से अवेलेबल हो जाती है। इसे मिल्क बोन भी कहा जाता है और ये कैल्शियम बोन के नाम से भी मिल जाती है। ओके, अब मैं इसको कैल्शियम बोन दिखाऊंगी, लेकिन इसको डिवॉर्मिंग की दवाई दे दूंगी। ये इसकी डिवॉर्मिंग की दवाई है, इसका कलर सेम सेम है तो उसको पता नहीं चलेगा। ओके गाइस, ये देखिए। Puggy no no no, sit down, ले ये ले। ये देखिए, इसको मैं आराम से ये दवाई देने जा रही हूँ। इसको मैं ये बोन सुंघाती रहूँगी और ये चुपचाप खा गया। इसे पता भी नहीं चला कि इसने दवाई खाई है या अपनी कैल्शियम बोन खाई है। अब मैं इसको ये कैल्शियम बोन भी नहीं दूंगी, क्योंकि हमें इसे इसके बाद कुछ नहीं खिलाना है। अगर आपका डॉग अंडा पसंद करता है तो उसे अंडे के बीच में रखकर भी हम अनबॉयल एग के बीच में या फ्राई एग के बीच में भी दवाई रख के दे सकते हैं, जिसे वो चुपचाप ऐसे ही खा लेगा। थोड़ा सा एग लीजिए, उबला हुआ या फिर फ्राई हुआ हुआ, तो उसके बीच में उसको दवाई को रख दीजिए और उसके मुंह में दे दीजिए, तो आपका डॉग चुपचाप खा लेगा। अब सुबह के सात बजे हैं और हमने इसे दवाई दी है। अब ये आराम से इधर उधर घूमेगा।
अब ये आराम से इधर उधर घूमने फिरने लग जाएगा और थोड़ा सा डिप्रेशन हो जाता है डॉग्स में जब वो दवाई खाते हैं, लेकिन आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कभी कभी डॉग आराम से एक ही साइड पड़े रहते हैं कभी कभी वो एग्रेसिव भी हो जाते हैं, लेकिन हमें ये चीज़, इस चीज़ का ध्यान रखना है दवाई खाने के बाद उसके मुँह से किसी भी तरह का झाग वाग तो नहीं निकल रहा है।